आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंतर्गत में अगर हम कुछ भी english में टाइप करते हैं और वह hindi में टाइप होता जाए तो उसका सेटिंग कैसे कर सकते हैं। डेमो के तौर पे आप इसे देख सकते हैं। यहाँ पे हम जैसे ही कुछ भी english में टाइप करेंगे वह बाय डिफ़ॉल्ट hindi में टाइप होता जाएगा। जैसे सुमन कुमार, जैसे हमने नाम टाइप करा और टाइप करते ही स्पेस दिया, वह क्या हुआ, hindi में टाइप हो गया। Windows 10 के अंतर्गत में यह सेटिंग करने के लिए आपको सिंपल विंडो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। विंडो पे क्लिक करने के बाद फिर आपको सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद टाइम एंड लैंग्वेज पे क्लिक करना है। जैसे ही आप टाइम एंड लैंग्वेज पे क्लिक करते हैं आपके पास यहाँ एक लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा। इस लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे फिर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड ए लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा। इस ऐड ए लैंग्वेज पे क्लिक करना है और ऐड ए लैंग्वेज में जाकर आपको यहाँ पे hindi सर्च करना है और hindi टाइप करने पर hindi का ऑप्शन आएगा कुछ इस तरह से। फिर उस पर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ सर्च करके आपके पास यहाँ ऑप्शन मिलेगा जिसके अंतर्गत में आपको set as my Windows display language पे क्लिक करना है। फिर इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने से पहले ध्यान रहे कि आपके सिस्टम के अंतर्गत इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए क्योंकि यह डाउनलोड होगा। तो यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट रहने के बाद आपको इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करेंगे, देखिए hindi typing आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे पेंडिंग में शो कर रहा है, कुछ ही समय में यह इंस्टॉल कंप्लीट हो जाएगा। वेट करते थोड़ा, यह डाउनलोडिंग ऑप्शन में आ गया है। अब यह डाउनलोड होकर हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। फिर हमें hindi वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर hindi वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अगर ऐसा सेटिंग विंडोज़ डिस्प्ले लैंग्वेज का ऑप्शन आता है तो आपको यहाँ पे नो साइन आउट लेटर पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ से hindi पे क्लिक करके ऑप्शंस पे क्लिक करना है और फिर ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद नीचे जाएंगे और नीचे जाने के बाद ऐड ए कीबोर्ड में जाकर आपको यहाँ से सर्च करना है hindi phonetic input method editor, इस ऑप्शन को चूज़ करना है और चूज़ कर आप इसे इसके अंतर्गत में ऐड कर लें। ऐड करने के बाद आपको सिंपली इसे कट कर देना है। फिर अब आपको यहाँ पे एक english का ऑप्शन मिलेगा। इस english वाले ऑप्शन पे क्लिक करने पर देखेंगे ऊपर में तो आपको यहाँ दो hindi का ऑप्शन मिल रहा है, एक hindi ट्रेडिशनल कीबोर्ड और दूसरा hindi फोनेटिक का। आपको यहाँ से hindi फोनेटिक वाले ऑप्शन को चूज़ करना है और चूज़ करने के बाद आप अब जो भी आप टाइप करेंगे english में वह hindi में टाइप हो जाएगा। जैसे हम यहाँ टाइप करते हैं कुमार वर्मा, ठीक है, जो भी आपको टाइप करना हो, जैसे कोमल, देखिए टाइप हो रहा है। आप जो भी आप टाइप करेंगे सारा का सारा english में टाइप करने पर वह आपका hindi में टाइप होता जाएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।